नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और बड़ी खबर आ रही है। दिल्ली पुलिस ने sharjeel imam पर बड़ी कार्रवाई की है। दिल्ली पुलिस ने sharjeel imam पर बड़ा एक्शन लिया है और उनके खिलाफ चार्जशीट दायर की, जिसमें कारतूस मिलने की भी बात की गई है। जी आपको बता दें कि Delhi के Jamia नगर क्षेत्र और एनएफसी मार्केट के पास हुई हिंसा को लेकर दिल्ली पुलिस ने 15 फरवरी को गोपनीय तरीके से साकेत कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की थी और इस चार्जशीट में कई बड़े खुलासे हुए हैं। पुलिस की जांच में पता चला है कि हिंसा वाले इलाके में 3.2 मिलीमीटर के, के खाली कारतूस मिले हैं। सीसीटीवी, सीडीआर और सबूत के तौर पर करीब 100 गवाहों के बयान पुलिस ने चार्जशीट में दायर किए हैं। इस चार्जशीट में sharjeel imam का भी नाम शामिल है। sharjeel imam का नाम इसलिए शामिल है क्योंकि वो हिंसा भड़काने के लिए एक अहम रोल माना गया था, क्योंकि उसके पास से एक पैम्फलेट मिला था जिसमें Delhi को डिस्टर्ब करने जैसी बातें लिखी गई थी। पैम्फलेट में यह भी लिखा गया था कि मुसलमानों को CAA और NRC का विरोध करना चाहिए, सभी मुसलमानों को एक साथ मिलकर इसका विरोध करने की अपील की गई थी। और वहीं sharjeel imam के पास से मिले पैम्फलेट में कश्मीर और बाबरी मस्जिद का भी जिक्र किया गया था। उसमें लिखा गया था कि पहले कश्मीर फिर बाबरी मस्जिद पर और अब CAA पर हुआ, इसके बाद हमें बड़ा एक्शन लेना चाहिए और Delhi को डिस्टर्ब करने की बात कही गई थी क्योंकि इससे दुनिया की मीडिया का ध्यान इस मुद्दे पर आएगा। इस पैम्फलेट को मस्जिदों में बांटा गया था। इसके ठीक एक दिन बाद 15 दिसंबर को कई जगहों पर हिंसा हुई थी, जिसके बाद Jamia हिंसा में बसों में आग लगा दी गई थी और पत्थरबाजी की गई थी। वहां पर अमानतुल्लाह, जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, उन्होंने मुसलमानों को भड़काने की बात कही थी और कहा था कि 12% मुसलमान एकत्र हो जाएं क्योंकि BJP मुसलमानों की विरोधी पार्टी है और ये मुसलमानों के विरोध में खड़ी है। ये मस्जिदों से लाउड स्पीकर भी उतरवा देगी और नमाज भी बंद करवा देगी। जिसके बाद sharjeel imam ने देश तोड़ने की बात कही थी और देश भर में हिंसा भड़काने की बात कही थी। जी आपको बता दें कि इस जांच में कई बड़े खुलासे हुए हैं। 17 गिरफ्तारी हुई है और 9 लोग हैं जो न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी के हैं और 8 लोग हैं जो Jamia इलाके से हैं। हालांकि इसमें चार्जशीट में किसी भी छात्र का नाम नहीं है। दिल्ली पुलिस ने धारा 307, 147, 148, 149, 186, 353 और 332 और 347 और अन्य धारा के तहत इस चार्जशीट दाखिल की गई है। और चार्जशीट के मुताबिक 15 दिसंबर को जो हिंसा हुई थी उसमें पंचानबे लोग घायल हुए थे, जिसमें से 47 पुलिसकर्मी थे और इन उपद्रवियों ने हिंसा के दौरान 6 बसें और 3 निजी वाहनों को भी क्षतिग्रस्त कर दिया था। इन पत्थरबाजों ने उस हिंसा में 6 बसों में आग लगा दी थी और 3 निजी वाहनों में भी आग लगा दी थी। जिस प्रकार से वहां पर भारी मात्रा में पत्थरबाजी हुई थी, स्थानीय लोगों को नुकसान पहुंचा था और 47 पुलिसकर्मी घायल हो गए थे, बुरी तरीका से घायल हो गए थे। अब इस चार्जशीट में जो इतने बड़े खुलासे हुए हैं उसके बाद दिल्ली पुलिस ने पीएफआई का भी उल्लेख किया है और उसके रोल की भी जांच की जा रही है। जी आपको बता दें, इसका समर्थन जो ये वहां पर पुलिस ने जो कार्रवाई की थी उसके पलटवार में उसका समर्थन आम आदमी पार्टी के प्रमुख हैं और उनके विधायक संजय सिंह कर रहे हैं। और संजय सिंह का कहना है कि जिस तरीके से पुलिस उन छात्रों पर बर्बरता कर रही है वो एक तरीके से पत्थरबाज है, लेकिन उनको ये डिफेंड करते हुए उनको छात्र बता रहे हैं जो कथित छात्र हैं, और उनको डिफेंड करते हुए संजय सिंह ने कहा है कि गृह मंत्री के शासन व्यवस्था में कानून व्यवस्था लगातार बिगड़ती जा रही है। ये वही आदमी पार्टी के नेता हैं जो चुनाव से पहले इनके बोल क्या थे और चुनाव जीतने के बाद क्या बोले। चुनाव से पहले सिसोदिया ने गलती से एक बयान दे दिया था शाहीन बाग को लेकर, शाहीन बाग को उन्होंने समर्थन किया था। उसके बाद चुनाव का माहौल देखते हुए इन्होंने किसी भी मुद्दे पर कमेंट करने से साफ इनकार कर दिया था। यहां तक केजरीवाल ने केंद्र सरकार पर लगातार निशाना साधा था और केंद्र से सवाल करते आ रहे थे कि आप शाहीन बाग पर एक्शन क्यों नहीं ले रहे। लेकिन जब बात आती है कि पत्थरबाजों पर एक्शन लेने के लिए संजय सिंह उनका समर्थन कर रहे हैं और यहाँ पर आम आदमी पार्टी उन पत्थरबाजों का समर्थन कर रही है। जिस प्रकार संजय सिंह उन पत्थरबाजों का समर्थन कर रहे हैं, इससे पहले भी सिसोदिया ने दिल्ली पुलिस पर सवाल खड़े किए थे और उनको डिफेंड करते हुए पत्थरबाजों को साफ तौर पर उन्होंने दिल्ली पुलिस पर सवाल उठा दिया था। आम आदमी पार्टी लगातार इन लोगों का समर्थन कर रही है, चाहे वो शाहीन बाग हो या Jamia हो या JNU, इनके साथ में वो खड़ी नजर आ रही है। एक तरफ तो केजरीवाल प्रधानमंत्री की ब्लेसिंग की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ वो गृह मंत्री पर सवाल खड़े कर रहे हैं संजय सिंह के द्वारा। संजय सिंह गृह मंत्री पर सवाल खड़े कर रहे हैं और दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के प्रमुख केजरीवाल और Delhi के मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री की ब्लेसिंग की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो ये दोहरी मानसिकता की राजनीति खेल रहे हैं वो साफ नजर आ रही है। चाहे sharjeel imam की बात हो या फिर जितने भी टुकड़े टुकड़े गैंग हैं या Jamia JNU के जितने भी टुकड़े टुकड़े गैंग के जो छात्र हैं, कथित छात्र हैं, उनका लगातार आम आदमी पार्टी हो या कांग्रेस दोनों ही समर्थन करती नजर आ रही है। जिस तरीके से कांग्रेस पहले इन लोगों का समर्थन करती थी और Delhi में इन लोगों को बढ़ावा दे रही थी, उसी तरीके से आज आम आदमी पार्टी और संजय सिंह या सिसोदिया उनको सपोर्ट करते आ रहे हैं और केजरीवाल भी मौन सपोर्ट कर रहे हैं। जिस तरीके से चुनाव के पहले आम आदमी पार्टी केंद्र सरकार पर निशाना साध रही थी कि केंद्र सरकार वहां पर एक्शन नहीं ले रही और उन शाहीन बाग को या Jamia को लेकर वहां पर एक्शन नहीं ले रही, और उसके बाद अब ये साफ तौर चुनाव जीतने के बाद ये खुला समर्थन देते हुए कह रहे हैं कि गृह मंत्री के शासन व्यवस्था में कानून व्यवस्था बिगड़ रही है। तो यहाँ पर साफ नजर आ रहा है कि चुनाव से पहले इनके क्या मुद्दे थे और चुनाव से पहले ये चुनाव का रुख समझते हुए ये किस तरीके से चुप्पी साधे हुए थे और अब चुनाव जीतने के बाद यह खुला समर्थन देते हुए और केंद्र सरकार और दिल्ली पुलिस पर ये बड़ा सवाल उठा रहे हैं। जिस तरीके से आम आदमी पार्टी इन लोगों को खुला समर्थन दे रही है, वही लोग हैं जो शाहीन बाग में हो या फिर JNU और Jamia में हो। जिस तरीके से अमानतुल्लाह खान ने बारह परसेंट मुसलमानों के एकत्र होने की बात कही थी और मुसलमानों को भड़काने की बात कही थी और वहां पर हिंसा भड़काने की बात कही थी और उन्होंने उसको टिकट देकर उनको विधायक बनाया। और sharjeel imam जिन्होंने देश तोड़ने की बात कही थी, जिन्होंने असम को भारत से अलग करने की बात कही थी, वो sharjeel imam को ये लगातार अब समर्थन कर रहे हैं। सरकार बनने के बाद खुला समर्थन इनको, इनका sharjeel imam को मिल रहा है, लेकिन दिल्ली पुलिस ने उस पर बड़ा एक्शन लेते हुए और उसके नाम की चार्जशीट दायर कर दी है। इस चार्जशीट में वहां पर कारतूस भी मिले हैं। sharjeel imam का जो चेहरा था वो सामने आ गया। आपको बता दें कि sharjeel imam के पिता राजनीतिक से जुड़े हुए हैं। राजनीति से जुड़े होने के कारण ये राजनीति में चमकने के लिए ऐसे काम कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले भी देखा जा चुका है जैसे कि कन्हैया कुमार और बड़े-बड़े नेता जो देश विरोधी नारे लगाकर और देश को तोड़ने की बात करके वो राजनीति में अपनी जगह बनाने के लिए ऐसी हरकतें करते हैं और अपनी पकड़ मजबूत बनाने के लिए ये देश विरोधी नारे लगाते हैं, जिससे कांग्रेस और आम आदमी पार्टी और विपक्षी के जो वामपंथी नेता हैं वो उनको खुला समर्थन देते हैं। जिस प्रकार से sharjeel imam ने देश तोड़ने की बात कही थी, उस पर बड़ा एक्शन लेते हुए पुलिस ने इतना बड़ी कार्रवाई की है, लेकिन आम आदमी पार्टी ने उस पर आरोप लगा दिए हैं।
तरह से आज असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि जिस तरह से महाकाल एक्सप्रेस में महाशंकर शंकर जी के लिए जो सीट आरक्षित की गई है उसके लिए कहते हैं कि संविधान में ऐसा कुछ है नहीं, तो फिर ये सीट आरक्षित क्यों?
जब भी किसी गाड़ी को कोई आदमी खरीदता है तो वो सबसे पहले पूजा कराने के लिए ले जाता है। अगर रेलवे जो है उसके अंदर भगवान शिव की पूजा हो रही है और शिव के नाम पर वो ट्रेन चल रही है और उसके अंदर अगर एक को एक जो है सीट जो है रिजर्व कर दी गई है तो कौन सी बड़ी बात है? क्योंकि उसके अंदर कितने कोच हैं, उस कोच में एक कोच के अंदर जो है बावन सीटें होती हैं और उसके अंदर से अगर एक सीट कर दी तो कौन सी बड़ी बात है? इस, इस पार्लियामेंट को पूरी को, सांसदों को, विधायकों को जो Delhi के अंदर आते हैं, इनका खर्चा रेलवे भुगतती है। आपको जानकारी होनी चाहिए, रेलवे सरकार चलाती है। सदन के अंदर जो है जितना अंदर का जो देख रेख खान पीन होता है, इनको लाना ले जाना होता है सांसदों को, उन सब का खर्चा रेलवे खुद उठाती है। अगर
सिर्फ एक मतलब वहाँ पे अगर सीट ही एक आरक्षित कर दी तो उससे इतनी दिक्कत क्या हो जाती है असदुद्दीन ओवैसी, क्योंकि वो संविधान को याद दिलाने लग जाते हैं, कहते हैं सही नहीं है, ऐसा मिर्च क्यों?
असदुद्दीन ओवैसी जो हैं वो देश के अंदर झगड़ा फसाद लड़ाई जहाँ कराना चाहते हैं वहीं हिंदू मुस्लिम में भेदभाव करते हैं। इसके अलावा और कुछ नहीं है। संविधान अपनी जगह काम करता है, कानून अपनी जगह काम करता है, ओवैसी हो या कोई और हो, कानून सबके लिए एक बराबर है और कानून वक्त आने पर ओवैसी जैसे लोगों को सजा देता है।
कभी राम मंदिर का फैसला आता है तो उसको लेकर लेके ये बोलते हैं कि जो मस्जिद के लिए जगह दी गई है वो हमें नहीं चाहिए, वो हम ऐसे ही ले लेंगे, और कभी मस्जिद की जो ज़मीन है उसे वापस लौटाने की बात करते हैं। अब इस तरह के विवादित बयान देते हैं, मतलब इस तरह का क्यों बयानबाजी करते हैं, वो भी धर्म को लेकर?
देखिए, अयोध्या के मुद्दे से ओवैसी का कोई लेना देना नहीं था और जो मुसलमान अयोध्या के आसपास के रहने वाले हैं उन्होंने, और जब जो याचिका करता था उसने भी उसका स्वागत किया तो बात वहाँ ख़त्म हो जाती है। ओवैसी कुछ भी कहें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। देश जो है संविधान से चलता है, चाहे Jamia मिलिया की बात हो किसी और की हो, सब जगह पे जो है जब इंक्वायरीज होंगी और कोर्ट अब संज्ञान लेगा तो न्यायालय जो है सोच विचार करके गंभीरता से सारी चीज़ों को देखता है और न्याय की प्रक्रिया चलती है।
महाकाल एक्सप्रेस में अगर शिवजी शंकर जी के लिए एक सीट रिजर्व कर दी जाती है तो उसको लेकर असदुद्दीन ओवैसी को इतनी ज़्यादा मिर्चें क्यों लग रही हैं कि वो संविधान की याद दिला रहे हैं और कह रहे हैं कि संविधान में इस तरह का कोई नियम कानून नहीं है कि भाई तुम सीट आरक्षित कर दो किसी के लिए, भगवान के लिए।
देखिए, ऐसा है कि मैंने पहले भी कहा कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका काम है कि एक दूसरे को विरोध करना, चाहे वो अच्छा काम हो चाहे बुरा काम हो, ये कोई मैटर ही नहीं है, उनका काम ही है कि विरोध करना। तो वो अपना ड्यूटी कर रहे हैं, तो वो अपना ड्यूटी कर रहे हैं, तो इसमें हम लोगों को कुछ सोचना नहीं।
ऐसा नहीं लगता कि ड्यूटी देख के करनी चाहिए कि जो चीज़ धर्म से रिलेटेड है और लोगों को, लोगों की श्रद्धा है उस चीज़ से जुड़ी हुई है तो उस चीज़ को लेकर नहीं बोलना चाहिए कि हर चीज़ में Politics करनी है।
देखिए, कई बार ऐसा होता है कि आप बहुत सारे अस्पतालों में भी देखेंगे कि एक छोटा सा मंदिर बना होता है जहाँ पे लोग दुआ करते हैं कि हमारे पेशेंट्स की जान बच जाए। तो अगर ऐसा है तो वो इस तरह का कोई अस्पताल में अगर आज के डेट में अगर मोदी गवर्नमेंट में कोई अगर मंदिर बन जाता है अस्पताल के अंदर तो उसमें भी विरोध करने वाले लोग पहुंच जाएंगे। कोई मस्जिद भी बन जाता है तो उसमें भी विरोध करने वाले लोग पहुंच जाएंगे। तो देखिए, विरोध करना ओपोजिशन का काम है, वो लोग विरोध करेंगे, लेकिन हम लोगों का काम है कि हम लोग अपना कॉमन सेंस अप्लाई करें। आज के डेट में हम सब लोग पढ़े लिखे हैं, हम लोग पढ़ पढ़ लिख के भी अगर किसी गंवार नेता के बारे में सोचे कि वो क्या बोल रहा है और उसको हम लोग फॉलो करेंगे आंख बंद करके, तो ये बहुत ही बदकिस्मती की बात है। जब आप पढ़े लिखे हैं तो अपना दिमाग अप्लाई कीजिए और किसी के भी ब्लाइंड फॉलोवर मत बनिए, जिसको भक्त कहा जाता है ना, किसी के भी भक्त मत बनिए, चाहे वो मोदी जी हो, चाहे ओवैसी हो, चाहे कोई भी हो। अच्छा काम करे सपोर्ट कीजिए, अच्छा काम ना करे विरोध कीजिए। और ऐसा भी नहीं है, हम लोग ऐसा भी देख, देखते हैं हमारे इंडिया में कि किसी फैमिली में अगर दस वोटर हैं और उसके जो मतलब कर्ता धर्ता जो हैं, जैसे गार्जियन जो हैं, जैसे पिताजी जो हैं, पिताजी अगर एक पार्टिकुलर गवर्नमेंट को वोट दें तो बाकी सब लोग भी उसी गवर्नमेंट को वोट देने के लिए बाध्य होती है।